Welcome to Humanities Honour Hai. Please share, like and subscribe. Welcome back everybody. तो आज हम इस वीडियो में Dairy Farming को पढ़कर ख़त्म करेंगे। Dairy Farming के अंदर हम मिल्च एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करते हैं। मिल्च एनिमल्स का मतलब है ऐसे एनिमल्स जो कि दूध देते हैं। और Dairy Farming स्टार्ट करने में भी बहुत सारा पैसा लगता है, मतलब it is highly capital intensive. Dairy Farming को स्टार्ट करने के लिए इतना सारा पैसा क्यों चाहिए, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट, एनिमल का शेड बनाने में और उनका खाना रखने वाली जगह बनाने में बहुत पैसा लगता है। डेयरी में बहुत सारे मिल्च एनिमल्स होते हैं जिनका दूध हाथ से निकाल पाना पॉसिबल नहीं होता है, तो एनिमल्स को मिल्च करने के लिए मिल्चिंग मशीन भी खरीदनी पड़ती है। डेयरी फार्मर्स अपने एनिमल्स की हेल्थ केयर का भी ध्यान रखते हैं, तो उसके लिए उन्हें डॉक्टर को बुलाना होगा और डॉक्टर वेटरनरी सर्विस देने के लिए पैसे लेता है। और कैटल ब्रीडिंग में भी बहुत सारा पैसा खर्च होता है, क्योंकि डेयरी फार्मर्स को अपने मिल्च एनिमल से ऐसे ऑफस्प्रिंग चाहिए जो कि ज़्यादा दूध देते हों। It is highly labour intensive. Dairy के ऊपर काम कर कर इंसान का भूत बन जाता है। और क्या तुम्हें पता है कि डेयरी में मिल्च एनिमल्स को उनका फूड किलो में मेजर्स कर करके दिया जाता है? जैसे 10 किलो की फीड जाएगी हमारे फर्स्ट एनिमल को, 20 किलो की जाएगी सेकंड एनिमल को। जो मिल्च एनिमल ज़्यादा दूध देता है उसे फीड भी ज़्यादा मिलती है, और जो मिल्च एनिमल कम दूध देता है उसे कम फीड मिलती है। There is no off season. Dairy farmers अपनी डेयरी में ही बंद कर रह जाते हैं और उन्हें पूरे साल में कोई छुट्टी नहीं मिलती, क्योंकि मैंने तुम्हें अभी बताया था कि Dairy Farming के ऊपर मिल्च एनिमल्स बहुत क्वांटिटी में होते हैं। चलो इसे तुम एक एग्जाम्पल से ही समझ लो। जैसे तुम्हारी डेयरी के ऊपर 100 मिल्च एनिमल्स हैं और इस 100 में से 20 मिल्च एनिमल्स ने दूध देना बंद कर दिया है। मिल्च एनिमल्स ऑफस्प्रिंग देने से 2-3 महीने पहले दूध देना बंद कर देते हैं, लेकिन इन 20 एनिमल्स का ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि डेयरी फार्मर के पास अब भी 80 मिल्च एनिमल्स हैं जिनका दूध उसे निकालना है। और इसीलिए ये पॉइंट लिखा गया है कि there is no off season. Dairy Farming को अर्बन एंड इंडस्ट्रियल सेंटर्स के पास परफॉर्म किया जाता है ताकि हम fresh milk and dairy products को जल्दी से मार्केट में पहुंचा सकें। ये डेयरी प्रोडक्ट्स जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं, तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने कंज्यूमर्स तक ये डेयरी प्रोडक्ट्स बहुत जल्दी जल्दी पहुंचाएं।
अब तुम्हारी किताब में कुछ नुस्खे दिए हुए हैं जिनकी हेल्प से हम मिल्क की लाइफ को बढ़ा सकते हैं। Number one, development of transport. इसे तुम ऐसे समझो कि अगर डेयरी फार्मर अपने डेयरी प्रोडक्ट्स को साइकिल के ऊपर रखकर अगर डिलीवर करेगा तो उसे बहुत टाइम लग जाएगा और इतने टाइम में तो ये डेयरी प्रोडक्ट्स खराब हो सकते हैं। तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपना मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट को डेवलप करें। नेक्स्ट पॉइंट है पैस्चराइजेशन। पैस्चराइजेशन एक प्रोसेस होती है जिसमें मिल्क को पहले बहुत गर्म कर दिया जाता है और उसके बाद बहुत ठंडा कर दिया जाता है। इससे मिल्क की लाइफ इंक्रीज हो जाती है। और थर्ड पॉइंट है रेफ्रिजरेशन। फ्रीजर में डेयरी प्रोडक्ट्स को रखने से वो जल्दी खराब नहीं होते हैं। और अब हम कर लेते हैं इस चैप्टर का लास्ट map work. पूरे वर्ल्ड में ऐसे तीन कमर्शियल एरियाज हैं जिनमें Dairy Farming को प्रैक्टिस किया जाता है। सबसे लार्जेस्ट एरिया है north western Europe, second area है कनाडा और हमारी थर्ड बेल्ट है south eastern Australia, New Zealand and Tasmania. ये है न्यूजीलैंड, ये है तस्मेनिया और ये है साउथ ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया। और लार्जेस्ट एरिया ज़रूर याद रखना जो कि है नॉर्थ वेस्टर्न यूरोप। और तुम्हारी बुक में ये जो इमेज दे रखी है हम इसे भी जल्दी से डिस्कस करते हैं। इस ड्राइंग में ऑस्ट्रिया का एक डेयरी फार्म दिखाया गया है और तुम इसे अपनी बुक में बड़े ध्यान से देखना कि इस डेयरी में कितने सारे मिल्च एनिमल्स हैं। इसका मतलब है कि ये बहुत ज़्यादा लेबर इंटेंसिव है क्योंकि Dairy Farming की साफ सफाई करने में भी बहुत मेहनत लगती है। नेक्स्ट पॉइंट जो हमें इस पिक्चर को देख के पता चलता है कि हमें Dairy Farming में बहुत सारे पैसे इन्वेस्ट करने पड़ते हैं, क्योंकि पहले ज़मीन खरीदो, उसके बाद इन एनिमल्स का घर बनाओ, फिर इनका फॉडर रखने की जगह बनाओ, एटसेट्रा एटसेट्रा। और इस पिक्चर को देखकर तो ये पक्का यकीन हो जाता है कि Dairy Farming में कोई ऑफ सीजन नहीं होता है। चलो तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में मेडिटरेनियन एग्रीकल्चर के साथ। तब तक के लिए keep studying. Here your HHH is signing off.